नमस्कार आप इस वक्त देख रहे हैं जिके न्यूज मैं हूँ आपके साथ गौरी तुर्वेदी आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है पीम नरुंद्र मोधी ने मंगलवार शाम को देशवासियों को संबोधित किया कोरोना संकट के बीच पीम मोधी अब तक लोगों से कई बार ऐसे रोपर हो चुके हैं जिसमें कई ऐसे बड़े इलान किये गए हैं इसलिए लोगों को इंतजार रहता है कि पीम मोधी कब नेशन के साथ जुड़ेंगे पीम नरिंद्र मोधी की शंबोधन को कई क्यास भी लगाय जा रहे थी जिनमें आने वाली तेवहारों से पहले लोगों के लिए शावधान करने सहिप लोगों से नियमों का पालन करने की अपेल की गई इसमें कोरोना वैक्सीन को लेकर जानकारी भी दी गई आईए आपको बताते हैं एक एक करके क्या-क्या सावधानिया बरतने के लिए नरिंद्र मोधी जी ने बोली पीम नरिंद्र मोधी ने कहा याद रखिये जब तक दवाई नहीं तक दिलाई नहीं एक कठिन शमय से निकल कर हम आगे बढ़ रहे हैं थोड़ी सिला परवाई हमारी घती को रोग सकती है हमारी खुष्टियों को दो मिल कर शकती है जीवन की जिम्मेदारियों को निभाना और शत्रकता से ये दोनों साथ-साथ चलेंगे तभी जीवन में खुसिया बनी रहेंगी दो गज की दूरी समय समय पर साबुन से हाथ दुलना और माश्क ध्यान रखिए आगे उन्होंने बताया वैक्सीन के लिए जीजान से जुटे हैं हमारे वैज्यानिक पीम नरिंद्रमोदी ने कहा कि बर्षों बाद हम ऐसा होता देख रहे हैं कि मानवता को बचाने के लिए युद्ध इस्तर पर काम हो रहा है अने एक देश इसके लिए काम कर रहे हैं हमारे देश की वैज्यानिक भी वैक्सीन के लिए जीजान से जुटे हैं भारत में भी करोना की कई वैक्सीन पर काम चल रहा है इन में से कुछ एडवांस स्टेज पर भी हैं करोना की वैक्सीन जब भी आएगी वो जल से जल पर देख भारती तक कैसे पहुँचे इसके लिए भी सरकार की तैयारियां जारी है एक एक नागरिक तक वैक्सीन पहुँचे इसके लिए तेजी से काम हो रहा है अमेरिका यूरोप इबढ़ रहे हैं कैसे मामले आगे बताने से पहले आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है अब तक अगर आपने हमारी यूट्यूब चैनल J.K.News 100M को सबस्क्राइब नहीं किया है तो क्रपाया सबस्क्राइब जरूर करें वीडियो पसंदाया तो वीडियो को लाइक जरूर करें शेर जरूर करें ज़्यदसे ज़्यदा और कमेंट में अपने सुजाव जरूर डाल दें आगे बढ़ते हैं पियम नेरिंद मोधी ने कहा कि अगर आप लापरवाही परत रहे हैं बिना मास के बाहर निकल रहे हैं तो आप अपने आपको, अपने परिवार को, अपने परिवार के बच्चों को, बुजर्गों को उतने ही बड़े संकट में डाल रहे हैं आप ध्यान रखिए, आज अमेरिका हो या फिर यूरोप के दूसरे देश इन देश में कोरोना के मामले कम हो रहे थे लेकिन अचानक से फिर से बढ़ने लगे जब तक सफलता पूरी न मिल जाए, लापरवाही नहीं करनी चाहिए जब तक इसमा हमारी की वैक्सीन नहीं आ जाती हमें कोरोना से अपनी लड़ाई को कमजोर नहीं पढ़ने देना है आगे उन्होंने बताया कि ये लापरवाही बरतने का समय नहीं है पीएम नरिंद्र बोधी ने कहा कि सेवा परमोधर्मा के मंत्र पर चलते हुए हमारे डॉक्टर्स, नर्स, हेल्थ वर्कर्स इतनी बड़ी आबादी की निस्वार्थ सेवा कर रहे है इन सभी प्रयासों के बीच ये समय लापरवाह होने का नहीं है ये समय ये मान लेने का नहीं है कि कोरोना चला गया या फिर अब कोरोना से कोई खत्रा नहीं हाल के दिनों में हम सबने बहुत सी तस्वीरे वीडियो देखे हैं जिन में साफ दिखता है कि कई लोगों ने अब साफधानी बरतना बंद कर दिया है। ये ठीक नहीं है। लागडाउन भले ही चला गया हो, लेकिन वाइरस तो नहीं गया ना। पीम नरेंद्र मोधी ने कहा कि लेकिन हमें ये भोलना नहीं है कि लागडाउन भले ही चला गया हो लेकिन वाइरस अभी नहीं गया है बीते 7-8 महीनों में प्रतेक भारतिये के प्रयाश्री भारत आज जिन जिस संभली हो इस्तिती में है उसे बिगणने नहीं देना है आज देश में रिकवरी रेट अच्छी है फैटलिटी रेट कम है दुनिया के साधन संपन्य देशों की तुलना में भारत अपने ज्यादा से ज्यादा नागरिकों का जीवन बचाने में सफल हो रहा है कोविड में हमारी के खिलाफ लडाई में टेश्ट की बढ़ती संख्या हमारी एक बड़ी ताकत है आगे उन्होंने क्या कहा बताएंगे आपको लेकिन आपको हमारी साथ बने रहना है बीच से वीडियो को छोड़ेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा आगे नेरज में मोदी ने कहा कि कुरोणा के खिलाफ लडाई में जन्ता कर्फू से लेकर आज तक हम भारतवासियों ने बहुत लंबा सफ़य कर लिया है समय के साथ आर्थिक गतिविधियां भी तेजी से बढ़ रही है हम ऐसे अधिकांस लोग अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए फिस्त जीवन को गति देने के लिए रोजगरों से बाहर निकल रहे है तेवहारों के इस मौसम में बाजारों से भी रोनक धीरे धीरे लौट रही है देश के नाम संबोधन के लोग लेकर कांग्रेस के पुरवधिक शिराहुल कांधी में निसाना साथा उन्होंने कहा कि आज को संबोधन में क्रपया कर देश को बताएं कि चीनियों को भारत की धरती से आप कब ख़देडेंगे उन्होंने कहा कि dear PM, in your 6 PM address, please tell the nation the date by which you will throw the Chinese out of Indian territory Thank you इस प्रकार से आपको पता तो होगा ही कि कोरोना काल में देश के नाम संबोधन बहुत बारा आये हैं आपको बताएं कि 19 मार्च, 24 मार्च, 3 मार्च, 14 मार्च, 12 माई, 30 जून इन सब में एक से एक बड़ी घोशनाओं के साथ PM देश के नाम संबोधन करते रहे हैं इसी के साथ बसित भाही आसा करते हैं कि PM दोरा बताए गए सब ही नियमों का पालन करीगे अब सब Thank you, take care, goodbye